हेलो बच्चों, क्लास वाइव मिथेमाटिक्स, चाप्टर फोर, फैक्टर्स अंद मुल्टिबल्स, पार्ट थ्री आर टॉपिक इस प्राइम फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन का मतलब होता है, किसी भी नंबर को उसके फैक्टर्स के प्रोड़क्ट के फॉर्म में लिखने को फैक्टराइजेशन कहते हैं, लेकिन इसमें से 6, 9 और 18 कॉम्पोजिट फैक्टर्स हैं, क्योंकि उन्हें हम और फॉर्दर फैक्टराइज कर सकते हैं, हम 18 को लिख सकते हैं, 2 into 9 और उसको फॉर्दर फैक्टराइज करके लिख सकते हैं, 2 into 3 into 3 तो इसमें हम देख रहे हैं कि 2 और 3 18 के प्राइम फैक्टर्स हैं, मतलव हम इस तरह से उसे फैक्टराइज करें कि सारे फैक्टर्स प्राइम हूं, Then, it is called prime factorization. Now, let us take another example of 15. 15 को हम factorize कर सकते हैं as 3 into 5. इसमें 3 और 5, 15 के prime factors हैं. प्राइम factorization को करने के दो तरीके हैं. एक है factor tree method और दूसरा है division method. अब हम दौनों methods को एक एक करके समझेंगे. सबसे पहले है factor tree method. factor tree method से let us factorize 24. तो 24 को जब हम factorize करेंगे, तो factorize करने के हम क्या लिख सकते हैं 24 को? we can write it as 6 into 4. ओके, हम 6 for the 24 लिख सकते हैं, तो मैंने इसके दूब branches बनाई. एक branch पे लिखा 6 और दूसरे branch पे लिखा 4. अब इस 6 और 4 को हमें further factorize करना है. तो हम इनके भी branches बना सकते हैं. 6 और 4 को factorize करेंगे, तो 6 के factors आएंगे 2 और 3, तो कि 2 into 3 is 6, और 4 के factors हुंगे 2 into 2. So, we can write 24 is equal to 2 into 3 into 2 into 2. अब इसी नंबर को हम और भी तरीके से factorize कर सकते हैं. मैंने एक और तरीके से इसी नंबर को factorize करके आपको show किया है. मार लीजे आपने 24 को factorize किया into 2 into 12. तो एक branch पे आगया 2, अगले branch पे 12. अब 2 तो प्राइम है, further factorize नहीं होगा. 12 को हम और आगे factorize कर सकते हैं. 12 को हम factorize करके लिख सकते हैं 2 into 6. अब इसमें 2 फिर से प्राइम है, 6 को हम आगे और factorize कर सकते हैं. हम 6 को factorize करके लिख सकते हैं, 2 into 3. अब वापस हमें factors मिल गए 24 के, 2 into 2 into 2 into 3. तो हम देख रहे हैं कि हम एक से ज़्यादा तरीकों से factorize कर सकते हैं, using the factor 3 method. लेकिन आपको factors वहीं मिलेंगे. इसमें आपको 3 बार 2 और 1 बार 3 मिल रहा है. That means factors remain same, order can change. नमबर आगे पीछे हो सकता है, लेकिन वहीं नमबर रहेंगे. So factorization of a number is unique, only the order can change. Now, let us move on to another method. The next method is division method. इसमें मैंने example लिया है 36 का. We are dividing 36. पहले हम 36 को 2 से divide करेंगे. 36 को 2 से divide करने पर हमें मिलेगा 18. अब 18 भी 2 से divisible है, तो हम 18 को फिर से 2 से divide करेंगे. 18 को 2 से divide करने पर हमें मिलेगा 9. अब 9 तो 2 से divisible नहीं है. अब 2 के बाद अगला प्राइम नमबर है 3. तो हम इसे 3 से divide करेंगे. 9 को हम 3 से divide करेंगे, तो हमें मिलेगा 3. अब 3 को हमें 3 से ही divide करना पड़ेगा. 3 को 3 से divide करने पर हमें मिलेगा 1. So, हम देख रहे हैं 36 के factors. So, प्राइम factors हमें मिल गए वो numbers जो left side पे लिखे हुए हैं. So, 36 can be written as 2 into 2 into 3 into 3. तो यह हो गया prime factorization by division method. Now, let us start exercise 4.3. Question number 1. Fill in the boxes of the factor trees. यह में हमारे पास है 28. 28 को दो पाट्स में split किया है. 14 into dash. अब इस dash में क्या है? मैं कैसे पता चलेगा? हम 28 को अगर 14 से divide करने हैं तो we get 2. That means 14 into 2 is 28. तो इस blank में हम लिख देंगे 2. अब 14 को हमें further split करना है. So, 14 can be written as 2 into 7. और we can write 7 into 2. तो इन दौनों blanks में हम 7 और 2 लिख सकते हैं. तो पहले blank में मैंने लिखा 7. दूसरे blank में लिखा मैंने 2. आप चाहें तो पहले blank में 2 और बाद में 7 लिख सकते हैं. और 2 तो पहले से ही prime है. तो इस branch में 2 as such नीचे आ जाएगा. किया है, एक part में तो 3 है, दूसरा part खाली है. 18 को 3 से divide करने पर हमें मिलता है 6. और we can say 6 into 3 is 18. तो पहले blank में हमें मिल गया 6. अब 6 को हमें further split करना है. We know that 2 into 3 is 6. तो हम यहाँ पर 2 और 3 लिख सकते हैं. तो एक branch में लिखा 2, अगले में में लिखा 3. और 3 क्यूंकि prime है, वो नीचे वाले branch में as such आजाएगा. So, 28 can be written as 2 into 2 into 7. And 18 can be written as 2 into 3 into 3. Generally हम factors को ascending order में लिखते हैं. इसलिए मैंने पहले 2 लिखा और बाद में 7, 28 की case में. इसी दरह से 18 में भी पहले 2 और बाद में 3 लिखा. Now come to next parts. C part में हमारे पास है 60. 60 को 2 parts में split किया है. एक part में 4 लिखा हुआ है. दूसरे part में क्या है? कैसे पता चलेगा? जैसे मैंने अभी आपको बताया. आप 60 को 4 से divide करके check कर लिजे. When we divide 60 by 4, we get 15. And cross check करने के लिए आप देख सकते हैं. 15 into 4 is 60. So, पहला answer हमें मिल गया. अब 4 को हमें further split करना है. We know that 2 into 2 is 4. तो 4 को split करके हम लिख सकते हैं. 2 into 2. अब 15 को split करना है. 15 का हमें पता है. 3 into 5 is 15. तो in blanks में हम लिख सकते हैं. 3 and 5. तो 60 को split करके हमारे पास आएगा. 2 into 2 into 3 into 5. अब D part पे चलते हैं. 105. यहाँ पर एक ब्रांच में तो 5 है. अगली ब्रांच में हमें निकालना है. So, 105 को जब हम 5 से divide करते हैं. We get 21. So, 21 into 5 is 105. अब 21 को हम split करेंगे. We know that 3 into 7 is 21. तो इस ब्रांच में हम लिख सकते हैं. 7 and 3. और 5 पहले से ये प्राइम है. तो नीचे आकर भी हम उसे 5 लिखेंगे. So, we can write. 60 is equal to 2 into 2 into 3 into 5. And 105 is equal to 3 into 5 into 7. जैसे कि मैंने आपको बताया, factors को हम ascending order में लिखते हैं. इसलिए मैंने पहले 3 लिखा, फिर 5 और फिर last में 7. Cushion No. 2 Use the factor tree method to prime factorize the following. ए पार्ट में आपके पास है 16. 16 को हम दो पार्ट में rewrite कर सकते हैं. पहले पार्ट में मैंने लिखा 2 और दूसरे में 8. क्योंकि 2 into 8 is 16. आप इसे दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं. आप 4 into 4 भी 16 कर सकते हैं. factor tree में आप किसी भी तरह से उसे factorize कर सकते हैं. मैंने एक तरीके से किया है. आप दूसरे भी यूज़ कर सकते हैं. अब एक ब्रांच तो मुझे 2 मिल गया. 2 is already prime. अब 8 को मैं और फर्दर split करूंगी. 8 को I can write 2 into 4. अब 2 prime है. 4 को फर्दर split किया जा सकता है. 4 को हम और फर्दर split करके लिख सकते हैं. 2 into 2. So, we have 16 is equal to 2 into 2 into 2 into 2. Now, come to B part. B में हमारे पास है 36. 36 को हम दो पार्ट में split कर रहे हैं. एक पार्ट में मैंने लिखा 4. दूसरे में मैंने लिखा 9. क्योंकि 4 into 9 is 36. अब हम 4 को और फर्दर split कर सकते हैं. 9 को भी फर्दर split कर सकते हैं. 4 को हम split करके लिख सकते हैं. 2 into 2. और 9 को लिख सकते हैं. 3 into 3. So, 36 can be written as. 2 into 2 into 3 into 3. अब C पार्ट में हमारे पास हैं 42. 42 को मैंने दो पार्ट में split किया है. 6 into 7. 6 को मैं और फर्दर split कर सकते हूं. 6 can be written as 2 into 3. अब 7 तो पहले से ही प्राइम है. तो उसे हमने as such नीचे लिया है. बाकी आप उपर भी इस ब्रांच को रख सकते थे. So, हमें 42 के factors मिल गए है. 2 into 3 into 7. Now, D पार्ट we have 27. 27 को हम दो पार्ट में split कर सकते हैं. 3 into 9. 3 into 9. 27 होता है. अब 3 तो प्राइम है. ये और फर्दर split नहीं होगा. As such उसे हम नीचे लिख सकते हैं. 9 को फर्दर हम split कर सकते हैं. 9 can be written as 3 into 3. तो हमारे पास 27 का factorization आजाएगा. 3 into 3 into 3. Now, E we have 120. 120 को मैंने दो पार्ट में लिखा है. As 10 and 12. 10 into 12 is 120. 10 can be further split. and 12 can also be further split. 10 को हम split कर सकते हैं. into 2 into 5. क्योंकि 2 5 ते 10 होता है. तो 2 into 5 हमने 10 को split कर लिया. 12 को हमें split करना है. तो 12 को मैंने split करके लिखा. 2 into 6. अब 2, 5, prime है. लेकिन 6 प्राइम नहीं है. 6 को हम further split कर सकते हैं. तो 2 और 5 तो as such नीजे आ जाएंगे. लेकिन split हो जाएगा 6 into 2 and 3. क्योंकि 2 into 3 6 होता है. तो 6 को हमने further split कर लिया. और split करने के बाद हमारे पास factors आए 2, 5, 2, 2, 3. So, we can write 120 is equal to 2 into 2 into 2 into 3 into 5. Question number 3. Use the division method to find the prime factors of the following. अभी पिछले question में हमने factor 3 किया. इस question में हमें division method यूज करना है. So, let us use division method. एपार्ट में हमारे पास है 18. 18 को हम 2 से divide करेंगे. तो हमें मिलेगा 9. अब 9 को हमें 3 से divide करना पड़ेगा. 3 से divide करने पर हमें मिलेगा 3. 3 को हम फिर से 3 से divide करेंगे. हमें मिलेगा 1. हमें division तब तक करते रहना है जब तक हमें 1 न मिल जाए. और हम यहाँ पर divide करने के लिए सिर्फ prime numbers को ही use करेंगे. तो 18 को factorize करके हमें मिलता है 2 into 3 into 3. अब B part में हमारे पास है 72. 72 को हम divide करेंगे पहले 2 से. 2 से divide करने पर हमें मिला 36. 36 को हम फिर से 2 से divide करेंगे हमें मिलेगा 18. 18 को 2 से divide करेंगे तो हमें मिलेगा 9. 9 को हम 3 से divide करेंगे हमें मिलेगा 3 और फिर से 3 को 3 से divide करने पर हमें मिलेगा 1 तो 72 के factors हो गए 2 into 2 into 2 into 3 into 3 C में हमारे पास है 100 100 को हम सबसे पहले 2 से divide करेंगे 100 को 2 से divide करने पर हमें मिलता है 50 हम फिर से 2 से divide करेंगे तो हमें मिलेगा 25 25 को हम 5 से divide करेंगे 5 से divide करने पर we will get 5 और 5 को 5 से divide करने पर हमें मिलता है 1 So 100 के factors हो गए 2 into 2 into 5 into 5 Now come to D part D में हमारे पास है 54 हम 54 को सबसे पहले divide करेंगे by 2 2 से divide करने पर हमें मिलता है 27 अब 27 तो 2 से divisible नहीं है हम 3 से divide करेंगे 3 से divide करने पर हमें मिलेगा 9 9 को हमें 3 से divide करना है जब हम 9 को 3 से divide करेंगे हमें मिलेगा 3 अब 3 को 3 से divide करेंगे हमें मिलेगा 1 So 54 को जब हम factorize कर सकते हैं हम लिख सकते हैं 2 into 3 into 3 into 3 Now come to E, 280 280 को भी सबसे पहले हम 2 से डिवाइट करेंगे 2 से डिवाइट करने पर हमें मिलेगा 140 अब 140 को हम फिर से 2 से डिवाइट करेंगे हमें मिलेगा 70 70 को 2 से डिवाइट करने पर we get 35 35 2 से डिविजिबल नहीं है अगला प्राइम नमबर है 3 3 से भी डिविजिबल नहीं है 35 so next प्राइम नमबर है 5 तो हम 35 को 5 से डिवाइट करेंगे जब हम 35 को 5 से डिवाइट करेंगे we will get 7 अब 7 तो 7 से ही डिवाइट होगा क्योंकि ये प्राइम है तो 7 को 7 से डिवाइट करने पर we get 1 so 280 can be factorized and written as 2 into 2 into 2 into 5 into 7 यहाँ पर हमारी exercise complete होती है अपने अगले वीडियो में मैं आपको अगला टॉपिक explain करूँगी until then, bye